अब कह भी दीजिए जो कहना है,
नहीं, मुझे कुछ नहीं कहना।
मंदिर से देखते आ रही हूँ, कुछ तो कहना है आपको।
नहीं।
जाके दिखाइए, बोले बिना जाने नहीं दूंगी।
बताइए मम्मी।
Shreya, ठीक है, मैंने तुझसे कहा कि मुझे लक्ष्मी माँ नजर आती है और तूने इतनी आसानी से मान लिया। ये बात मुझे कुछ पची नहीं। सच सच बता, तू यही सोच रही है ना कि मम्मी का दिमाग खराब हो गया? अब मेरा मन रखने के लिए मत बोल, तुझे जो कहना है खुल के बोल।
नहीं मम्मी।
उड़ा ले मेरा मजाक।
अरे मम्मी,
अरे जो कहना है मैं सुन लूंगी, तू बोल ना, बोल।
अच्छा,
इतनी आजादी सुन पाएंगे आप?
हाँ हाँ, अरे बोल। अरे मुझे बिल्कुल बुरा नहीं लगेगा, बोल ना।
ठीक है, फिर मुझे मत बोलना कुछ। सच में आप बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं लगती। कितनी दादागिरी करती है,
दादागिरी,
दिन भर स्कूटी सवार सुपर वुमन बनी घूमती है। घर बाहर दोनों काम तो अकेले ही संभालने, हमें तो कुछ आता ही नहीं है क्योंकि आप अकेले ही चैंपियन हो। और बोलूं, आप बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं हो, बहुत अतरंगी हो और थोड़ी बुद्धू भी।
वाह बेटा, और कुछ कहना बाकी है?
हाँ, लेकिन यही सारी क्वालिटीज आपको सबसे स्पेशल बनाती है। वन एंड ओनली, एक्सक्लूसिव और सबसे अलग। दादागिरी में ही आपका प्यार है, तो प्लीज दादागिरी करती रहना और सुपर वुमन हो, इसीलिए तो इतने सारे लोगों को एक साथ संभाल लेती हो। बुद्धू हो नहीं, बन जाती हो क्योंकि माँ हो,
अपने बच्चों पे आंखें बंद करके भरोसा कर लेती हूँ,
और अतरंगी हो क्योंकि दुनिया से सबसे अलग हो।
लेकिन आप हमारी दुनिया हो।
ऐसी माँ
मैंने कभी नहीं देखी और ना आपके जैसी माँ की भक्ति करते हुए किसी को देखा।
लाखों में एक हो आप मम्मी। और अगर तारीफ सुननी हो तो अगली बार सीधे सीधे बोल देना, मुंह लटकाने की कोई जरूरत नहीं है। और
लटका हुआ मुंह आप पे अच्छा भी नहीं दिखता।
आप सिर्फ मुस्कुराते हुए अच्छी दिखती है। सही कहा ना माँ?
नहीं नहीं, मुझे नहीं दिखाई दे रही, लेकिन होती तो वो हर जगह है। I am sure Lakshmi माँ भी यही सोचती होगी आपके बारे में।
चले।
भाजी ले लो, टमाटर ले लो। भाभी जी टमाटर चाहिए
नहीं भैया, बहुत पड़े घर पे, बहुत पड़े हैं, नहीं चाहिए।
क्या?
मम्मी, मम्मी, गाओ मम्मी, बाहर आओ, देखो क्या हाल हुआ है मेरा।
ये क्या हुआ? चोट कैसे लगी है सब?
मम्मी से जाके पूछो तो। उस भंडारी और उसके गुंडों ने मुझे इतना पीटा, इतना पीटा, अरे कैसे करके जान बचा के निकला हूं। सब मम्मी की वजह से, वरना आज मर गया होता मैं। सब मम्मी की वजह से हुआ है।
चुप कर नालायक, तेरी वजह से तेरा बाप किडनैप हुआ, तेरी मां को जबरदस्ती टीवी पे आना पड़ा, पूरे मोहल्ले में उसका मजाक बनाया गया।
मम्मी 15,000 ये भी आप रख लो।
नहीं बेटा, ये तेरे कोचिंग की किताबों के लिए है, इन्हें मैं नहीं ले सकती।
सासू माँ रख लीजिए ना, अब इतने मसले हो रहे हैं घर में, कहाँ पढ़ाई कर पाएंगे। मम्मी डैडी से भी बात किया, कुछ अरेंजमेंट हो रहा है।
नहीं दामाद जी, गलती रोहित की है, पैसे भी वही देगा।
सासू माँ।
दामाद जी आप चिंता मत कीजिए, रोहित कुछ कर लेगा। रोहित, रोहित, कल सुबह वो पुलिस वाला आ रहा है पैसे लेने के लिए। तूने 3 लाख का इंतजाम किया है ना?
मम्मी वो मेरे।
देख रोहित, मैंने तुझे घर से बाहर निकलने से बचाया है, पर माफ नहीं किया है। पैसे तो तुझे ही देने होंगे।
मम्मी आप टेंशन मत लो ना, मैं कह रही हूँ ना कि पैसे रख लो।
नहीं बेटा।
मम्मी मेरे पास पैसे तो नहीं है, लेकिन आप मुझे सजा देना चाहती हैं तो।
ये लीजिए, मारिए मुझे, अपने मन की सारी भड़ास निकाल लीजिए, मैं इसी लायक हूं। मम्मी लीजिए।
ये क्या कर रहा है रोहित?
ठीक है, अगर आप मुझे नहीं मारना चाहती, सजा नहीं देना चाहती, तो मैं अपने आप को सजा दूंगा।
रोहित, रोहित बस कर बेटा।
मैं इसी लायक हूं, मैं इसी लायक हूं,
भैया क्या कर रहे हो?
अरे साले साहब,
मैं इसी लायक हूं।
कितना ड्रामा कर रहे हैं भैया, मम्मी को फिर से फंसा रहे हैं। मैं अभी मम्मी को जाके सब सच बताती हूँ कि भैया झूठ बोल रहे हैं और पैसे हैं उनके पास।
साले साहब, साले साहब, अरे साले साहब।
नहीं नहीं नहीं, मम्मी पहले ही कितनी परेशान है। भैया का सच अगर उन्हें ऐसे पता चलेगा तो बहुत दुख पहुंचेगा उन्हें। नहीं।
बस करो भैया, कि नाटक करना बंद करो। बचपन से देख रही हूँ मैं आपको, जब भी एग्जाम में फेल होते हो ना तो ऐसे ही मगरमच्छ जैसे आंसू निकाल के मम्मी की डांट से बच जाते हो हमेशा।
मैं नाटक कर रहा हूं ना, मगरमच्छ के आंसू है ना, तो रहने दे। मम्मी मैं बहुत शर्मिंदा हूं, मैं बहुत शर्मिंदा हूं मम्मी, मैं बहुत शर्मिंदा हूं, मुझे माफ कर दो।
For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.